Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
Vivek Agnihotri की the Kashmir files, ये फिल्म थिएटर्स में तो चल ही रही है, इसके साथ ही सड़क से लेकर संसद तक इस पर घमासान भी खूब चल रहा है। बॉलीवुड से लेकर राजनीतिक हस्तियों ने फिल्म पर अलग-अलग प्रतिक्रियाएं या रिएक्शंस दिए हैं। कुछ समय पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फिल्म की तारीफ की थी। अब pm modi के बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने लोगों से ये फिल्म देखने की अपील की है। अमित शाह ने कहा कि लोगों को ये फिल्म देखनी चाहिए ताकि वो जान सकें कि Congress शासन के दौरान आतंकियों ने घाटी को कैसे जकड़ रखा था। भाजपा नेता अमित शाह ने ahemdabad नगर निगम की ओर से 26 मार्च को आयोजित एक कार्यक्रम में ये बात कही। अमित शाह ने यहां kashmir मुद्दे के अलावा 4 विधानसभा चुनावों में पार्टी के अच्छे प्रदर्शन पर भी बात कही। अमित शाह ने कहा, जिन लोगों ने अभी तक फिल्म नहीं देखी उन्हें जरूर देखनी चाहिए ताकि वो जान सकें कि Congress शासन के दौरान कैसे अत्याचार और आतंकियों ने kashmir को जकड़ रखा था। उन्होंने kashmir से Article 370, 370 हटाने के लिए pm modi की तारीफ भी की। अमित शाह ने कहा, जब आप सभी ने नरेंद्र भाई नरेंद्र मोदी को दूसरी बार प्रधानमंत्री चुना तो उन्होंने 5 अगस्त 2019 को Article 370 हटाया। जिस वक्त नरेंद्र भाई ने ऐसा करने का फैसला किया तो देश भर के लोगों को यह एहसास हुआ कि अगर नरेंद्र भाई जैसा मजबूत इच्छा शक्ति वाला नेता देश पर शासन करे तो कुछ भी असंभव नहीं है। आपको बता दें कि the Kashmir files Vivek Agnihotri द्वारा निर्देशित फिल्म है, जिसकी कहानी साल 1990 के समय की है, जब kashmir से पाकिस्तान समर्थित आतंकियों ने समुदाय को निशाना बनाया था। इस फिल्म में कश्मीरी पंडितों के साथ हुए व्यवहार को जिस तरह दर्शाया गया है उस पर काफी डिबेट हो रही है। वहीं फिल्म को भाजपा शासित कई राज्यों ने एंटरटेनमेंट टैक्स फ्री कर दिया है। शाह से पहले PM Narendra Modi ने the Kashmir files की तारीफ की थी। भाजपा की संसदीय बैठक में उन्होंने कहा था कि ये बहुत अच्छी फिल्म है और सभी को ये देखनी चाहिए। उन्होंने कहा था कि इस तरह की और भी फिल्में बननी चाहिए। पीएम ने यह भी कहा कि जो लोग हमेशा अभिव्यक्ति की आज़ादी का झंडा उठाते हैं वो आज बेचैन हैं। तथ्यों की समीक्षा करने के बजाय बदनाम करने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। दूसरी तरफ इस कार्यक्रम से पहले gandhinagar में शाह ने 4 राज्यों के विधानसभा चुनाव में जीत का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि ये नतीजे इस बात के प्रमाण पत्र हैं कि लोगों ने pm modi की नीतियों को स्वीकृति दी है। उन्होंने कहा, भाजपा की बड़ी जीत देश के लोगों का नरेंद्र भाई पर भरोसे को दिखाती है। इन चारों राज्यों में Congress खत्म हो गई है। अमित शाह ने यहां अपने संसदीय क्षेत्र में प्रधानमंत्री आवास योजना समेत 367 करोड़ रुपए की विकास योजनाओं का शिलान्यास किया। ये खबर आपके लिए लिखी थी हमारी साथी श्वेता ने। मैं हूं आस्था, कैमरा के पीछे हैं विजय। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।